हेलो फ्रेंट्स मारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है तो आज हम इस बल्ब को यह दुने के मदद से चलाएंगे और देखेंगे कि इस कंडेंसर को लगाने के बाद बल्ब का जो है वाटेज वह कमता है या फिर जस्का तस्रह जाता है तो यह जो है फ्रेंट्स 9 वाटका एलेडी वल्ब है और यह रहा हमारा मीटर जिस पर हम चेक करेंगे कि वल्ब नवाटका है तो इसमें हम लाइन देते हैं इस अब यह अब हम लगाते हैं यह लगा लेते हैं और अब लगाते हैं तो इसको लगाने के बाद अब हम इसमें देते हैं लाइन तो यहां सिज लगाना होगा उसके बाद ही काम करेगा और अब हम देते हैं लाइन तो देखेए फ्रेंट्स यह भी नव यह आठ से नव के बीच में लगभग 9 वाट यह दे रहा है और यह 9 वाट का एलेडी है भी याके ष्रीज यहां पर है 9 वाट का तो अब हम इसमें कंडेंसर लगाते हैं अंडiblis लंगाने के लिए हमें इसको निकलना होगा और एक वाइड यहां पर लगाना है और यह जो है इस वाइड को इसमें लगा दिना है और दूसरा वाइड को इसमें लगाना है तो यह हो गया स्रीज में कंडेंसर अब हम इसको चालू करते हैं और देक्शिय्टें यह एक्सुल वाट ले रहा है यह 9 वाट है 9 वाट करें रहा है और अब हम यह बड़ा वाला कंडेंसर लगाएंगे और देखेंगे कि इससे भी वाट में कोई फर्क पारता है या नहीं पड़ता है तो इसको निकालते हैं और इस वाले कंडेंसर को लगाते हैं तो इसका भी एक वायर इसमें लगाना है और एक वायर इसमें लगा लेना है और अब हम इसमें लाइन देते हैं तो देखेए फिर्ण्स यह भी नववाट के राउन में है और अब हम इसको परेडरल में लगाएंगे और देखेंगे कि परेडरल में यह वर्क करता है यह नहीं करता है क्योंकि श्रीज में तो यह प्रोपर वर्क कर रहा है और फाइदा यह होता है इससे अगर आप कंडेंसर लगा के इसको चलाते हो तो वाल्व का जो लाइफ है वो लाइफ बढ़ जाता है जैसे कोई वाल्व का लाइफ अगर डिर साल है तो वो सीधे दो साल के अस्पास आ जाता है क्योंकि यह जो है और वाल्टेज को प्रोटक्ट करता है जो भी अपने अंदर अस्टोर कर लाता है और जब वाल्टेज कमता है तो इसका जो अस्टोरेज में रहता है वो यह देख देता है इसको जिससे कि इसका जो वाल्टेज मिलता है वो प्रोपर इसको मिलते रहता है तो अब हम इसको प्रेडल में लगाते हैं अब लाइन देते हैं तो प्रेडल में लगाने के बाद देखी फ्रेंट्स यह वाला बल्ब जल जाता है यानि कि इसमें स्वाटेज आज आती है जिससे की यह बल्ब जो है नहीं जल बाता है तो इसको हमेशा स्ट्रेज में लगाना है तो आप लोग को यह वीडियो किसा लगा है ने कोमेंट के पेज़े बताबें और प्लीज चैनल को सब्सक्काइब करें इस तरह के एगले वीडियो में तब तक के लिए चाहिए